lalu की लाडली rohini acharya जब अपनी किडनी अपने पिता को दी, उस समय ये खबर चली कि अब rohini acharya भी राजनीति में आएंगी। इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता है कि उनकी तारीफ नहीं हुई, हर जगह उनकी तारीफ हुई, यहाँ तक कि विरोधियों ने भी rohini acharya का तारीफ किया। ये तक कहा कि अगर बेटी हो तो rohini acharya जैसी, नहीं तो नहीं हो, क्योंकि सा-, अ, जिस तरीके से rohini acharya ने किया, दो बेटों के रहते हुए और इतनी सारी बेटियों के रहने के बाद rohini acharya ने अपना किडनी अपने पिता को दे दिया, किडनी ट्रांसप्लांट हुआ, lalu yadav पूरी तरीके से स्वस्थ हो गए हैं। और ये खबर चल रही थी कि rohini acharya राजनीति में आएंगी, rohini acharya राजनीति में आएंगी, तो इस खबर पर और इस सारे सवालों पर पूर्ण विराम rohini acharya ने खुद लगा दिया है। rohini acharya ने कहा कि मैं राजनीति में नहीं आऊंगी, मुझे राजनीति में नहीं आना, अगर आना ही रहता तो बहुत पहले आ चुकी होती हूँ। मैंने अपनी बेटी होने का फर्ज निभा दिया है, अब माँ होने का फर्ज निभाऊंगी, बेटे उटे को पढ़ाऊंगी, जब वो अच्छे जगह पर चले जाएंगे उसके बाद सोचूंगी क्या करना है, लेकिन मैं राजनीति में आने के लिए अपने पिता को किडनी नहीं दी हूँ, बल्कि अपने बेटी का कर्तव्य निभाया है। और मैं ही क्यों नहीं, और लोग भी हैं। जब उनसे ये सवाल किया गया कि आपके दो भाई हैं और बहनें हैं, वो लोग क्यों नहीं, तो उन्होंने कहा मैं क्यों नहीं, मैं अपने पिता को किडनी क्यों नहीं दे सकती हूँ। और जो लोग ये सोचते हैं कि किडनी देना मतलब राजनीति में आना, वो लोग ये बिल्कुल ना सोचे मैं राजनीति में नहीं आना चाहती हूँ और ना ही मुझे कोई शौक है। और ज-, रही बात कि डिजिटली रूप से मैं अपने परिवार को सपोर्ट करती हूँ, क्योंकि आपने देखा होगा कभी भी rohini acharya सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा एक्टिव रहती हैं और विरोधियों पर हमला करते रहती हैं, खास करके बीजेपी के ऊपर। आपने अगर देखा होगा कि जो भी लोग, जो भी बीजेपी के नेता लालू परिवार पर हमले करते हैं तो उस, उनको पहले rohini acharya से सामना करना पड़ता है, ढाल बन के खड़ी रहती हैं rohini acharya. और अब किडनी ट्रांसप्लांट होने के बाद, अब बड़ा ऑपरेशन होने के बाद अब पूरी तरीके से स्वस्थ हो चुकी हैं और फिर से हमला जारी है। और एक बड़े मीडिया चैनल को इंटरव्यू देते हुए उन्होंने कहा कि मैं राजनीति में नहीं आना चाहती हूँ, मैंने एक बेटी होने का फ़र्ज़ निभा दिया है, अब माँ होने का फ़र्ज़ निभाऊंगी। और जो लोग भी ये सोचते हों कि मैंने किडनी लालच में दिया, इस लालच में कि मैं राजनीति में आऊँगी, तो ऐसी लालच मुझे नहीं है। अगर राजनीति में आना ही होता तो बहुत पहले आ चुकी होती, लेकिन मुझे राजनीति में नहीं आना है। अभी माँ होने का फ़र्ज़ निभाऊंगी, बाल बच्चे को अच्छे तरीके से पढ़ा दूंगी, अब वो कुछ बन जाएंगे उसके बाद सोचूंगी कि राजनीति में आना है कि नहीं आना है। लेकिन अभी ये मेरा कतई मकसद नहीं था कि मैं किडनी देकर राजनीति में आ जाऊं, अपने पिता के स्वास्थ्य के साथ राजनीति कर लूं, ऐसा मेरा व्यवहार जो है वो नहीं है, चाहे संस्कार जो है वैसा नहीं है जो आप लोग सोच रहे हैं कि मैं राजनीति में आ जाऊंगी, अपने पिता को किडनी दे दिया तो मैं राजनीति में आ जाऊंगी। मेरे पिता ने ऐसा संस्कार मुझे नहीं दिया है। तो आप जो लोग भी ये खबर चलाते हैं कि किडनी देने के बाद राजनीति में आएंगे, वो उस तरह का खबर न चलाएं। हालांकि rohini acharya ये भी कह रही हैं कि हो सकता है भविष्य में कि अगर कभी ज़रूरत पड़े तो मैं आऊँगी, लेकिन अभी मेरा ऐसा कोई मकसद नहीं कि मैं राजनीति में आऊँ। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे The India Top.